नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. गुरुवार के दिन एक अक्टूबर को पूर्णिमा है और ये पूर्णिमा तो हालाँकि हर महीने ही पूर्णिमा आती है, लेकिन इस बार की पूर्णिमा बहुत खास है, क्योंकि एक तो पूरे तीन साल के बाद अधिक मास है और वो भी अधिक मास में गुरुवार के दिन पूर्णिमा होना अपने आप में शुभ संयोग लेकर आया है। ऊपर से सर्वार्थ सिद्धि योग भी है। तो इस दिन विशेष उपाय तो आप करेंगे ये हमें पता है, लेकिन आज हम आपको अगर आपके कोई शत्रु विरोधी हैं तो उनसे मुक्ति पाने के लिए कौन सा उपाय करें जो कि सिर्फ विशेष दिनों में ही किए जाते हैं, या तो पुष्य नक्षत्र में या फिर कोई विशेष बड़ा ग्रहों का संयोग बना हो तब। तो ऐसे में इस अधिक मास के दिन एक विशेष उपाय आपको आपके शत्रुओं से मुक्त कर देगा। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए, हम एक बहुत खास उपाय बताएँगे। आप आपकी जैसे बहुत बार क्या होता है, घर में जेठानी है, देवरानी है, सासू माँ है, किसी से बनती नहीं है, लगता है जैसे एक दूसरे के लिए सब अनजान है, दुश्मन की तरह हो जाते हैं, बात बात में झगड़े, कभी कभी तो पत्नी पति पत्नी ही लड़ाई करते हैं, ऐसा लगेगा जैसे पराये हैं एकदम। लेकिन क्या करें, ये सब ग्रहों का खेल है। और दूसरी बात, कभी-कभी हमारा विचार नहीं मिलता है क्योंकि हम अलग-अलग परिवेश से होते हैं। लेकिन आज हम आपको एक ऐसा उपाय बताएँगे जो शत्रु को मारेगा नहीं बल्कि उसकी बुद्धि को बदल देगा, पलट देगा। और आज के दिन ये उपाय आप जरूर करें, यानी एक अक्टूबर गुरुवार के दिन पूर्णिमा के दिन ये उपाय कीजिए और यकीन मानिए कुछ ही दिनों में आपको इसके सकारात्मक परिणाम भी मिलेंगे। तो चर्चाएँ हमारी जारी है, लेकिन जैसा कि आज हमारा टॉपिक है घर के मुख्य दरवाजे पर फेंक दें, आखिर क्या फेंकें, उसके पहले जानते हैं शुरुआत से। देखिए, सबसे पहली बात तो चूँकि गुरुवार के दिन पूर्णिमा है तो ऐसे में आपको विशेष उपाय करना ही चाहिए। सबसे पहले तो अर्ली मॉर्निंग उठिएगा, सूर्योदय के पहले। वैसे अभी लोग आधुनिक हो गए हैं, रे लेट रात तक टेलीविज़न पे रहते हैं और सुबह थोड़ा लेट से उठते हैं, पर आज के दिन कम से कम ऐसा मत कीजिएगा पूर्णिमा तिथि को। अब उठने के बाद अपने घर घर के मुख्य दरवाजे पर जब आप झाड़ू वगैरह लगवाते हैं या खुद भी लगाते हैं, सफाई करना कोई बुरी बात नहीं है। तो अब यहाँ पर आप झाड़ू नहीं लगाकर पहले पानी डालें, फिर झाड़ू लगाएँ। अगर किसी ने कुछ किया होगा तो वापस से उसी के पास चला जाएगा, आपके घर का वास्तु भी ठीक होता है और माँ लक्ष्मी भी प्रसन्न रहती है। इस दिन विशेष तौर पर देखिए, हम अलग से आपके लिए आज वीडियो नहीं लाएँगे कि भगवान सूर्य को क्या डालें जल में, आज हम इसी में बता देते हैं आपको, बहुत आपका भी समय बर्बाद होता है। तो देखिए, भगवान सूर्य को एक चुटकी हल्दी जल में जरूर डालें और उन्हें अर्पित करें। अगर जीवन में शनिदेव, राहु, केतु की पीड़ाएँ हैं, या फिर लगता है आपकी कुंडली में पितृदोष है या फिर जीवन ठहर सा गया है, तब एक चुटकी काला तिल डालकर अर्पित करें। और हल्दी ज़रूर डालिएगा, क्योंकि आज के दिन या फिर कहें तो पुरुषोत्तम मास में हल्दी का विशेष प्रयोग बढ़ जाता है। दूसरी बात, पीपल के वृक्ष में माँ लक्ष्मी का निवास होता है, ऐसी मान्यता है और पूर्णिमा तिथि माँ लक्ष्मी की है। इसीलिए अगर आप पीपल के वृक्ष में मीठे जल अर्पित करते हैं तो आपके साथ ही माँ लक्ष्मी आपके घर तक आती हैं। हाँ ये सच है, लेकिन कैसे? सबसे पहली बात तो एक लोटा जल लें, उसमें थोड़ा सा मिश्री या गुड़ डालें। अब इसको आप उसमें कुछ मीठी वस्तु भी डाल सकते हैं और फिर इसमें आप सफ़ेद पुष्प वगैरह है तो ले जाइए, नहीं तो कोई बात नहीं, कोई भी पुष्प ऐसे डाल सकते हैं। अब ले जाकर पीपल के वृक्ष में अर्पित कर दें और अपनी मनोकामना कहें, ओम नमो भगवते वासुदेवाय का वहीं पर बैठकर या खड़े होकर कम से कम ग्यारह बार या एक सौ आठ बार जप करें और फिर माँ लक्ष्मी से आग्रह करें कि आपके घर चले और वापस आ जाइए। अपने घर में आप घर के मुख्य दरवाजे पर हल्दी और चावल का घोल, यानी थोड़े से आप चावल पानी में भिगो दें, आधे घंटे के बाद उसको मिक्सी में पीस लें, गाढ़ा सा पेस्ट। अब इसमें थोड़ा सा हल्दी मिलाएँ और अपने घर के मुख्य दरवाजे पर स्वस्तिक या ओम मंगल चिन्ह को बनाएँ। इसके बाद आम के पत्तों का बंधनवार अपने मुख्य दरवाजे पर ज़रूर लगाएँ। साथ ही जब आप बंधनवार लगाइए तो पुराना वाला बंधनवार खोलकर कहीं भी रोड साइड रख दें, जानवर लोग खा लेंगे। अब इस बंधनवार को लगाने से जीवन में सकारात्मक चीज़ें बढ़ने लगेगी। एक बात याद रखिएगा, इस दिन शाम के समय पीपल के नीचे सरसों के तेल का दिया, उसमें दो चार दाने काली उड़द के डाल के ज़रूर जलाइएगा। इससे शनिदेव की भी कृपा मिलती है और जीवन के बहुत सारे कष्ट मिटते हैं। हालाँकि पीपल में जल तो अर्पित करिएगा ही और भगवान सूर्य को भी, लेकिन तुलसी जी की विशेष कृपा पाने के लिए इस दिन विशेष प्रयोग किए जाते हैं। वो कौन से उपाय है भला? सबसे पहली बात तो जैसे आप रोज पूजा करते हैं वैसे ही कीजिएगा, लेकिन लोटा में जब आप पानी लीजिएगा ना, उसमें थोड़ा सा दूध, ज़्यादा नहीं, आधा चम्मच डाल दें और फिर तुलसी में डालें। थोड़ा सा वहाँ पर मिश्री या गुड़ या बतासे जो भी आपके पास है अर्पित करें। पुष्प वगैरह भी अर्पित कर सकते हैं। भगवान से प्रार्थना करें कि जीवन में खुशियाँ आए। और शाम के समय एक घी का दिया तुलसी के नीचे ज़रूर जलाइएगा। तुलसी के नीचे जो दिया जलाइएगा, दिए के नीचे आप कुछ दे दीजिएगा, पत्ता दोना, फूलों की पंखुड़ी।
अब हम चूँकि बात कर रहे हैं घर के मुख्य दरवाजे से क्या फेंके बाहर, ये भी हम बताएँगे, चर्चाएँ हमारे जारी है, लेकिन एक बात याद रखें, लहसुन, प्याज, नॉनवेज तो खैर खाना ही नहीं है, वैसे भी थर्सडे को नहीं खाना चाहिए, आपका गुरु गड़बड़ हो जाता है। भले ही कितना भी राजशाही आपकी ठाठ हो, लेकिन अगर आप लगातार खाते हैं, जैसा कि बृहस्पतिवार की कथा में भी आता है कि इस दिन बाल धोने से रानी के सारे धन चले गए, नॉनवेज वगैरह खाने से भी जीवन में परेशानी बढ़ती है, तो ऐसी चीज़ें मत कीजिए। अब दूसरी बात, इस दिन लहसुन प्याज मत खाइए, सात्विक भोजन खाइए, उसमें का एक अलग आनंद है। तो हम ये भी बताएँगे कि घर से बाहर क्या फेंकना है, लेकिन उसके पहले जो हमने आपसे वादा किया है, अगर जीवन में बहुत परेशानी हो, आपके ऑफिस में बहुत सारे लोग आपसे जलते हों, आपके विरोध में हमेशा ही षड्यंत्र रचते हों, आपके घर परिवार में आपके भाई बहन हैं, कभी-कभी तो आपके पड़ोसी होते हैं, कभी रिश्तेदार होते हैं, थोड़े-थोड़े से प्रॉपर्टी के लिए बहुत परेशान करते हैं। कोई किसी का सगा नहीं है, ये बात भी सच है, लेकिन जब परेशानी बढ़ जाए, आप महिला हैं, आप पुरुष हैं, आपके घर के लोग हैं, आपके बाहर के लोग हैं, अगर रिश्तों में बहुत ज़्यादा दरारें आ गई हैं, बहुत ज़्यादा कष्ट बढ़ गए हैं, तब ऐसे में एक छोटा सा उपाय करें। सबसे पहले तो जान लें, कोई भी ये उपाय कर सकता है और ये उपाय तांत्रिक क्रिया नहीं है, ये आपके रिश्तों में मीठापन लाएगा, वो जो नकारात्मक चीज़ें हैं उसको दूर करेगा। क्या करेंगे, आपको सबसे पहले चाहिए एक शहद की छोटी सी शीशी, यानी 50 ग्राम के मार्केट में मिलते हैं, आपको शहद के शीशी एक ले लीजिएगा, ज़्यादा बड़ा नहीं लेना होगा, छोटा सा। एक भोजपत्र ले लें, भोजपत्र भी आपको पूजा सामग्री के दुकान में मिल जाएगा, अगर ना मिले तो सादा कागज़ ले लें। अब आपको लेना है यहाँ पर अष्टगंध, वो भी आपको मार्केट में मिल जाएगा, आपको एक चुटकी दो चुटकी चाहिए होगा। और तीसरी चीज़ है अनार की कलम। अगर अनार की कलम ना मिले तब बेलपत्र होता है ना, जो शिव जी के माथे पर चढ़ता है, उसकी डंठल ले लें। अब ये जो अष्टगंध है उसको पानी के सहारे गाढ़ा सा घोल बना लें, गीला कर लें। अगर अनार की कलम है तो उसकी सहायता से, नहीं तो बेलपत्र के डंठल की सहायता से इस घोल में डीप कीजिए। अगर भोजपत्र है तो वो ले लीजिए, सादा कागज़ है तो उसी को ले लें। अब उस पर आपके जितने भी शत्रु हैं सबका नाम लिखिए। जितने लोग हैं, एक लोग हैं, पांच लोग हैं, दस लोग हैं, बीस लोग हैं, सबका नाम एक लाइन से लिख लें। ये भोजपत्र है, ये भी आपको मार्केट में मिल जाएगा। नहीं है तो सादा कागज़ पे लिखें। अब इसमें नाम लिख लें, भगवान को प्रणाम करें, भगवान को याद करें, उनसे प्रार्थना करें कि जीवन के कष्ट हरिए। फिर इस भोजपत्र या कागज़ को जिस पर आपने नाम लिखा है दुश्मन का, कोई भी दुश्मन हो सकता है, उसको अच्छे से मोड़ें। अब इस शहद के शीशे में इसको डाल दें और ढक्कन को बंद कर दें, ठीक है। अब बंद करने के बाद आप चाहें तो अपने घर में ही कहीं छिपा कर रख दें या फिर कहीं भी आप इसको मिट्टी खोद कर दबा दें।
ऐसे जगह दबाइए कि युगों युगों तक पड़ा रहे और आपके रिश्तों में जो कड़वाहट है, जो शत्रु भाव आपके खिलाफ रखते हैं, जो आपके प्रति बैर भाव रखते हैं, बेवजह आपको परेशान कर रहे हैं, उनको उनकी बुद्धि ही बदल जाएगी। ये जो शहद है वो सब कुछ पर मीठापन ला देगा, जितनी भी कड़वाहट है उसको मीठापन में घोल देगा, यानी लोग शत्रु शत्रुता आपसे करना ही भूल जाएंगे। तो ये काम आप ज़रूर कीजिए, ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है और ये उपाय करने से जीवन के हर कष्ट ही मिट जाएंगे। तो आज के दिन इस पूर्णिमा तिथि पर ये खूबसूरत सा उपाय करें, आपको हंड्रेड परसेंट लाभ होगा। लेकिन सवाल अब हमारा फिर से वहीं पर आता है कि आखिर इस पूर्णिमा तिथि पर घर के दरवाजे पर क्या फेंकें। साल में जैसा कि आपसे हमने सा, साझा किया, बहुत सारे पूर्णिमा आते हैं, लेकिन इस पूर्णिमा को अगर आप किसी भी पवित्र नदी सरोवर में नहाते हैं या फिर घर में ही नहाते हैं, लेकिन नहाने के पानी में गंगा जल डाल के नहाते हैं या फिर तुलसी के पत्ते डाल के नहाते हैं, या आपने मान लेते हैं नहा लिया, आपने हमारा वीडियो नहीं देखा, आपको याद नहीं था, तब ऐसे में गंगा जल ऊपर से माथे पर हल्का से डाल दें, अपने चुल्लू में पानी लेके, गंगा जल लेके, उससे भी आप शुद्ध हो जाएंगे। पवित्र नदी में स्नान करने का ही फल मिलेगा। और फिर स्नान वगैरह करके आप एक काम करें, आप पूजा पाठ करें, सब कुछ जैसा हमने बताया बिल्कुल कीजिए, भगवान को प्रणाम करें। आप इस दिन सत्यनारायण की कथा कह सकते हैं। इस दिन भगवान श्री हरि को पीले केले अर्पित करें और इस दिन आप उन्हें पीले गेंदे के पुष्प की माला मिल जाए तो अति उत्तम, क्योंकि इस दिन गेंदे के पुष्प की माला का विशेष महत्व है। उन्हें पहनाइए, तुलसी जी की आराधना करें। भगवान श्री को कुछ ना हो आपके पास तो कुछ ना सही, पर दो तुलसी के पत्ते जरूर अर्पित कीजिए। ये तुलसी के पत्ता आपके समस्त मनोरथ को पूरा करेगा। अब शाम के समय आप पूरे घर में कपूर के सहारे दो लौंग जलाते हुए पूरे घर में दिखाइए। पूरे घर में जितने भी रूम हैं, सीढ़ी के नीचे, बालकनी में, जितनी जगह है हर जगह दिखाइए। दिखाने के बाद आप इसको रख रख दें, ये अपने अपने ही शांत हो जाएगा। दूसरी बात, आप इस दिन घर के मुख्य दरवाजे पर स्वस्तिक जरूर बनाइए। आप चाहें तो सिंदूर घी मिक्स करके भी बना सकते हैं। पहले से बना हुआ है तो उस पर हल्का सा फिर से आप उसको टचअप दीजिए। और सबसे अंत में आपको वैसे तो पीपल के वृक्ष में ज़रूर जल अर्पित कीजिएगा। और सबसे अंत में आप एक काम करें, दो दाने काली मिर्च के लें। वैसे तो काली मिर्च अगर आप दीपक में डालकर जलाकर पूरे घर में आरती करते हैं ना, तो इससे भी नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है। लेकिन गुरुवार का दिन है तो सरसों के तेल का दिया घर में नहीं जलाइएगा। तो काली मिर्च के दाने लें दो हाथ में, समस्त घर के सदस्यों के सर से उल्टा वार लें तीन तीन बार और ले जाकर घर से बाहर उत्तर दिशा दिशा की ओर फेंक दें और फेंकने के बाद बिना पीछे मुड़े अंदर आ जाएं। यकीन मानिए, जीवन के हर कष्ट मिट जाएंगे। जितनी भी परेशानी चल रही थी वो समाप्त होगी और एक नया सवेरा आपका इंतजार कर रहा होगा आपका स्वागत करने के लिए। हम आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव। पसंद आए तो लाइक कर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।